शुशान सिंग राजपुत का इलाज कर चुकी डॉक्टर ने खोले राज कहारिया चक्रवर्ती ने जून में ही दी थी ये जानकारी नमस्ते मैं हूँ आपके साथ निलकमल सिहाग बॉलिवुड अभी ने था शुशान सिंग राजपुत केस को लेकर कानूनी जान जारी है वहीं स्वीच इस केस में जुड़ी कई चौकाने वाली बाते लगातर सामने आ रही है अभी इस केस में शुशान्त का इलाज कर रहे साइको थेरेपिस सुजेन वाकर का बयान जवरदस्ट चर्चा में आ गया है उन्होंने मुंबई पुलिस को अपना बयान दर्च करवाया था जिसमें सुजेन ने कई रास खोले है उन्होंने शुशान्त के पिता के दिश्टे को लेकर भी खुलासा किया है इसके अलावा उन्होंने यह भी बताया कि शुशान्त उनके पास किस ट्रीटमेंट के लिए आये थे शुशान्त सिंग राजपूत केस की बात करें तो रिया चकरवर्ती के घर NCB का च्छापा पढ़ने की खबर आई है इस केस को लेकर तीन तीन एजेंसी जांच में जुटी है सुजेन वाकर का मुंबई पुलिस को दिया स्टेटमेंट सामने आया है शुशान्त का इलाज कर रहे साइको थेरेपिस्ट सुजेन वाकर का मुंबई पुलिस को दिया ब्यान सामने आया है उन्होंने मुंबई पुलिस को बताया है कि एक्टर का काफी यंग एस से ही एक्जाइटी का मेडिकेशन चल रहा है इस डॉक्टर का दावा है कि शुषांद वाइपॉलर डिसॉर्डर से जूंज रहे हैं डॉक्टर का कहना है कि शुषांद को लगता था कि वो अब ठीक नहीं हो सकता उसकी कंडिशन 2013 और 2014 में काफी बिगडी थी रिया ने बताया कि शुषांद ने उस वक्त प्रोफेशनल की मदद ली थी डॉक्टर के बयान के मताविक शुषांद ने बताया कि वो अपनी मा के बेहत क्लोज थे और उनकी निधन के बाद वो बहनों के काफी क्लोज थे लेकिन मैंने पाया कि वो अपने पिता के क्लोज नहीं थे उनका कहना है कि शुशान्त अक्सर, स्पेस, इस्ट्रोनॉमी और फीजिक्स की बाते किया करते थे रिया से हुई बाच्चित का धार पर सुजैन ने कहा कि मुझे ऐसा लगा कि रिया उनका बहुत ध्यान रख रही है उन्होंने बताया कि शुशान्त अपनी हालत को काफी इग्नोर करते थे जुनमेरिया ने उन्हें एप्रोच किया था और बताया था कि शुशांत ने दवाया लेनी बंद कर रखी है और उनकी हालत भी गरती जा रही है आपको बता दे कि शुशान सिंग राजपूत के परिवार के वकील विकास सिंग ने बताया था कि फैमिली को शुशान के पैनिक अटेक्स के बारे में जानकारी है लेकिन डिप्रेशन की बात पर उन्हें भरोसा नहीं है बलकि उन्होंने चुरिया चक्रवर्ती पर कई आरोप लगाए है